अभी हाल ही में आर्थिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार 2022 तीन व्यक्तियों को देने की घोषणा की गई है। इसमें कौन-कौन शामिल हैं? एक तो आप देखेंगे कि आपके बेन एस वर्नानके हैं, दूसरे हैं डगलस डब्ल्यू डायमंड और तीसरे आप देखेंगे फिलिप एच हैं। और अच्छे से इनकी पिक्चर देख लीजिए। एक कौन है? बेन एस वर्नानके, दूसरे आप देखेंगे डगलक, डगलस डब्ल्यू डायमंड और तीसरे आप देखेंगे फिलिप एच हैं। क्या है? फिलिप एच हैं। और इन्हें Royal Swedish Academy of Sciences ने बैंकों और वित्तीय संगठनों पर शोध के लिए ये पुरस्कार दिया है। अब देखिए नोबेल पुरस्कार के बारे में भी बता देता हूं। आप सभी को मालूम होगा कि जो अल्फ्रेड नोबेल थे इनकी वसीयत में से दिया जाता है और अल्फ्रेड नोबेल को आप लोग नोबेल पुरस्कार का दाता भी कहते हैं। और इन्हें डायनामाइट का आविष्कार भी इन्हीं ने किया था। और आप देखेंगे कि इनके अगर हम लोग जन्म की बात करें तो आप देखेंगे कि 21 अक्टूबर 1833 में इनका जन्म हुआ था। किनका? अल्फ्रेड नोबेल का। और 10 दिसंबर 1896 में डेथ हो गई थी इनकी। और ये कहाँ के थे? स्वीडिश रासायनिक इंजीनियर, आविष्कारक, व्यवसायी, परोपकारी व्यक्ति थे एक। तो ये भी याद रखिएगा। और नोबेल पुरस्कार की बात करें तो आप देखेंगे अर्थ विज्ञान में यानी कि अर्थशास्त्र में छोड़कर बाकी आपके 1901 से शुरू हो गए थे, लेकिन अर्थशास्त्र इकोनॉमी का आप देखेंगे पहली बार कब दिया गया था? 1969 में दिया गया था। और आप देखेंगे कि स्वीडन में शांति पुरस्कार को छोड़कर सभी बाकी, चाहे वो भौतिकी का हो, रसायन का हो, शरीर विज्ञान या, या चिकित्सा का हो, अर्थशास्त्र का हो, ये सभी स्वीडन में दिए जाते हैं। और नॉर्वे में केवल शांति का पुरस्कार दिया जाता है नोबेल का। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। तो ये तीन नाम तो आप लोगों को फिलहाल याद रखना ही पड़ेगा, क्योंकि आप देखते हैं कई बार डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेता है आपसे। तो Royal Swedish Academy of Sciences ने बैंकों और वित्तीय संगठनों पर शोध के लिए बेन एस वर्नानके और डगलस डब्ल्यू डायमंड और फिलिप एच डायबविग को अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में अर्थशास्त्र का 2022 का स्वेरिगिस रिक्स Bank पुरस्कार देने का निर्णय लिया है। और अर्थशास्त्र में 2021 का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? कनाडा में जन्मे डेविड कार्ड को और दूसरा आधा भाग संयुक्त राज्य संयुक्त रूप से इजराइल और अमेरिका के जोशुआ डी एंग, एंग्री एंग्रिस्ट और डच अमेरिकी गुइडो डब्ल्यू एम्बेंस को दिया गया था। पिछली बार भी तीन लोगों को दिया गया था, ठीक है। 2022 के जो साहित्य हो, रसायन विज्ञान हो, भौतिकी हो, चिकित्सा हो, शांति के नोबेल पुरस्कार पहले ही दिए जा चुके हैं, उनके बारे में हम लोग बात भी कर चुके हैं। अन्य पुरस्कारों के विपरीत अर्थशास्त्र में पुरस्कार की स्थापना अल्फ्रेड नोबेल की वर्ष अठारह सौ पंचानवे की वसीयत में नहीं है, बल्कि उस उनकी स्मृति में स्वीडिश केंद्रीय Bank द्वारा इसकी घोषणा की गई है और इसका पहला विजेता वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में चुना गया था। देखिए, इनकी घोषणा अक्टूबर महीने में होती है, क्योंकि आपको मालूम होगा कि अल्फ्रेड नोबेल अल्फ्रेड नोबेल का जन्म अक्टूबर महीने में हुआ था और ये वितरित कब किए जाते हैं? दिसंबर में किए जाते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर बैंकिंग प्रणाली में इनके योगदान को हम लोग देखें तो आप देखेंगे बेन एस वर्नानके, बेन वर्नानके ने 1930 में दशक की महामंदी का विश्लेषण किया है, जो आधुनिक इतिहास में सबसे खराब आर्थिक संकट माना जाता है। कब? 1930 की बात हो रही है, जो आर्थिक संकट आया था ना, महामंदी, उसी की। सांख्यिकीय विश्लेषण के माध्यम से बर्नानके ने दर्शाया कि किस प्रकार असफल बैंकों ने 1930 के दशक में कि वैश्विक अवसाद की स्थिति में निर्णायक भूमिका निभाई थी। उन्होंने बताया कि कैसे Bank सुविधाओं का जारी रहना इस गहरे और दीर्घकालिक संकट में एक निर्णायक कारक था। उन्होंने Bank के सुचालित विनिमय के महत्व को भी समझाने में मदद की है। और बर्नानके ने समय उस समय अमेरिकी केंद्रीय Bank फेडरल रिजर्व के प्रमुख थे और जब 2008 का संकट उत्पन्न हुआ था, उन्होंने अनुसंधान से प्राप्त अपने ज्ञान को से नीति निर्माण में मदद की है। जिस तरह से आप लोग आरबीआई देखते हैं ना, हमारी कौन सी, रिजर्व Bank ऑफ इंडिया, और जिसकी स्थापना आप देखते हैं 1 अप्रैल 1935 में हुई थी, हेडक्वार्टर मुंबई में देखने को मिलेगा, उसे Bank का, बैंकों का Bank भी आप लोग कहते हैं। उसी तरह से फेडरल Bank आप लोगों को देखने को मिलेगी अमेरिका में, कहाँ? अमेरिका में देखने को मिलेगी, वहाँ की केंद्रीय Bank है फेडरल रिजर्व Bank, और इसकी स्थापना आप देखेंगे बहुत पुरानी Bank है, 23 दिसंबर 1913 में हुई थी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। और उन्होंने Bank आप देखेंगे डगलस डब्ल्यू डायमंड और फिलिप एच डाय डायबिग को किस लिए दिया गया है, ये भी आप लोग जान लीजिए। ये आप देखेंगे डायमंड और डाय डायमंड और डायबिग दोनों ने सैद्धांतिक मॉडल विकसित करने के लिए मिलकर काम किया है, ताकि यह समझ सकें कि बैंकों की उपस्थिति क्यों आवश्यक है और समाज में उनकी भूमिका उन्हें अपने आसन्न पतन के बारे में अफवाह के प्रति किस प्रकार संवेदनशील बनाती है और समाज इस भेद्यता को कैसे कम कर सकता है, ये अंतर्दृष्टियाँ आधुनिक Bank विनियमन की नींव रखती है। उन्होंने सरकार की ओर से जमा बीमा के रूप में Bank की भेद्यता का समाधान प्रस्तुत किया है और इसके अनुसार जब जमाकर्ता कर्ताओं को पता चलता है कि राज्य ने उनके पैसे की गारंटी दी है तो उन्हें Bank के बारे में अफवाह शुरू होते ही बैंकों Bank जाने की जरूरत नहीं है। और डायमंड ने यह भी दिखाया है कि कैसे Bank सामाजिक रूप से महत्वपूर्ण कार्य करते हैं। बचतकर्ताओं और उधारकर्ताओं के बीच मध्यस्थ के रूप में Bank उधारकर्ताओं की साख का आकलन करने और यह सुनिश्चित करने के लिए अनुकूल है कि ऋण का उपयोग अच्छे निवेश हेतु किया जाता हो। तो इन दोनों को दी, भी दिया गया है। तो कुल मिलाकर तीन लोगों को दिया गया है। इसमें आप देखेंगे कि एक तो आपके बेन एस वर्नानके हैं, दूसरे डगलस डब्ल्यू डायमंड हैं और तीसरे आप देखेंगे फिलिप एच डायबिग हैं। और इन्हें आप लोग स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे तीनों लोगों को। एक सवाल और आपके मन में आ रहा होगा, Royal Swedish Academy of Sciences ये क्या है? स्वीडन की शाही अकादमियों से में से एक है और 2 जून सत्रह सौ उनतालीस को ये स्थापित की गई थी और यह एक स्वतंत्र गैर सरकारी वैज्ञानिक संगठन है जो विभिन्न विषयों के बीच विचारों के आदान प्रदान को बढ़ावा देने के प्रयास में प्राकृतिक विज्ञान, गणित को बढ़ावा देने और समाज में उनके प्रभाव को मजबूत करने के लिए विशेष जिम्मेदारी लेता है। और इसका मुख्यालय आपको स्टॉकहोम स्वीडन में देखने को मिलेगा, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए, इस तरह से आपने देखे कि आपके जो नोबेल पुरस्कार हैं, फिर चाहे आपका भौतिकी का हो, रसायन का हो, या शरीर विज्ञान या चिकित्सा का हो, या फिर आप देखिए शांति का हो, साहित्य का हो और अर्थशास्त्र का हो, इन सब के बारे में हम लोग एक एक करके जान चुके हैं और इनसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। क्लियर है आने वाली परीक्षाओं में, चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो। जब स्टेट PCS कहते हैं तो सभी स्टेट PCS आपके आ जाते हैं, चाहे यूपी PCS हो, बिहार PCS हो, Chhattisgarh, Rajasthan, Madhya Pradesh. One day exam कहते हैं तो आप सभी को मालूम होना चाहिए जो सेंट्रल लेवल के एग्जाम होते हैं वो भी उसमें शामिल हो जाते हैं, वन और आपकी स्टेट लेवल स्टेट लेवल के भी तमाम एग्जाम होते हैं वो भी शामिल हो जाते हैं। चलिए, तो और कोई सवाल हो, सुझाव हो तो बताइएगा ज़रूर आप लोग, ठीक है।